Hello everyone, welcome to NEET UG in 10, brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का largest online learning platform है, यहां आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24-7, हमारे जितने भी video lectures हैं, जितने भी study materials हैं उनकी, लेकिन उसके लिए आपको हम से जुड़ना होगा, Unacademy learning app डाउन्डोड करें, Google Play Store पे जाके या iOS App Store पे जाके, and then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का paid subscription, हमारे सारे features अवेल करने के लिए, इसके लिए कई options available हैं, 1, 3, 6, 12, 24, और since NEET UG का syllabus काफी वास्ट है, थोड़ा time taking होता है, इसलिए एक साल या दो साल का package, सबसे ज़्यादा popular है, and most recommended भी, और आप देख सकते हैं कि एक साल के package में सिर्फ आप 6,000 और आट करते हो, तो मिलता है दो साल का package, on top of that, मेरा referral code, love10, अपनी screen पे नीचे red में आप देख सकते हैं, ये अगर use करते हैं, तो मिलेगा extra, 10% off, जो भी हमारी base price है, मेरा नाम लवकिश्वर श्रिवास्तवा है, मैं गिल University Canada मैं as a researcher मैं समय काम कर रहा हूँ और आप personally मुझ से जुड़ना चाहते हैं, तो मैंने अपना telegram link नीचे हाट कर दिया, तो last time हमने बात की थी phases of growth की, अब एक चीज़ आती है growth rate, हमने बात की थी, कि plant किस तरीके से grow करेगा, कैसे, कितनी time में, कहीं भी rate आता है, तो time की बात आती है, यह तो आप समझ गए, ठीक है, अब बात आती है कि growth rate भी दो तरीके के हो सकते हैं, एक होता है arithmetic, एक होता है geometric, क्या होता है यह हम यही discuss करेंगे, इस lecture में और इसके बात हाले lecture में, तो यहाँ पर आप देखिए, कि the increase in growth per unit time is termed as growth rate, ठीक है, क्या मतलब हुआ, माल लो, plant है, उसका जो area है, 10 mm square, for example, और यह 20 mm square हो जाता है, 24 hours में, तो इसका growth rate क्या हो गया, 10 mm square upon 24 hours, ठीक है, जो भी आएगा, उसकी unit हो जाएगी, mm square upon r, ठीक है, आप length के form में भी देख सकते हो, यह ठीक है, number के form में भी देख सकते हो, growth मैंने आपको पहले ही बताया था, growth के कई parameters है, तो आप growth को किस parameter के term में देखते हो, उसको divide से change, उस parameter में change जो है, that divided by जितने time में वो change आया, that is growth rate, ठीक है, अच्छा, तो अब यह growth rate जो है, आपने देखा, mathematically, यहां maths भी add की जा सकती है, अगर आपको numbers पता हो, तो mathematically, आप जो rate है, वो calculate कर सकते हैं, ठीक है, अच्छा, अब बात आती है, कि कोई भी organism है, उसमें जो cells है, cells can be produced in कई तरीके, ठीक है, क्या क्या होगा, आप growth rate shows an increase that may be arithmetic or geometric, क्या मतलब हुआ इससे, हम देख लेते हैं, आगे, in arithmetic growth, following mitotic cell division, only one daughter cell continues to divide, while the other differentiates and matures, क्या मतलब हुआ इसका, इस figure में देखो, मालो यह दो cell है, ठीक है, यह है, यह है, यह है, तो, तो इस केस में क्या हो रहा है, वन जो है, वन जो है, वो डॉर्मेंट हो गई डॉर्मेंट का मतलब अब divide नहीं कर रही, two जो है, वो divide करेगी, तो एक से दो cell बनेगा, ठीक है, तो अब देखो, यहाँ नमबर दो था, यहाँ पे यहाँ नमबर तीन हो गया, इस case में अब क्या होगा, यह वाली inactive हो जाएगी, ठीक, इस से दो बनेगी, तो नमबर चार हो रहा है, देखो, inactive में बताता जाता हूँ, इधर इस case में यह inactive हो गया, ठीक है, अब यह तो inactive है, यह total, आपने देखा, यह inactive तो पहले ही हो चुकी है, अब second case में क्या होगा, जो divide नहीं करेगी, यह inactive हो जाएगी अब, और यह वाली active रही, ठीक है, इस case में यह active थी तो यह divide करके देखो, दो बना रही है, अब हमारी यह inactive हो चुकी है, इस case में क्या होगा, आपने देखा, इससे यह दो बन रही है, यह inactive होगी, यह active हो गई, यह आगे inactive, ठीक है, तो number देखो इसमें, पांच, छे, एक एक करके बढ़ रहा है, ठीक है, exponentially नहीं बढ़ रह है, कि 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, ऐसे नहीं बढ़ रहा, ठीक है, एक एक करके step by step, एक ही एक करके बढ़ेगा, ठीक है, तो इस type के progression को हम बोलते है, arithmetic progression, ठीक, अब यह इसका graph है, इस पे मैं थोड़ी देर में आता हूँ, पहले आप इदर देख लो, अब यहाँ पे अगर यह चलो, equation of straight line होती है, ठीक है, अगर यह सीधी line आप खीचोगे graph में, तो इसकी यह equation होती है, जिसमें क्या होगा, बलकि इसको ऐसे ले लो, तो ज्यादा समझ में आएगा, ऐसे, यह ले लोगे, तो यहाँ पे C जो है, C is the Y intercept, यह C होता है, M होता है, इसका slope, X सबको पता है, यह और यह Y, ठीक है, तो अब हम growth को, ध्यान रखना important है, growth को, अब यहाँ पे देखो, इसने height of the plant किया है, वो area भी हो सकता है, ठीक है, वो number भी हो सकता है, क्योंकि growth हमने इस terms में बताया था, अब अगर देखो, on plotting the length of the organ, ठीक, यहाँ इसने example ले लिया, length ले लिया, against time, a linear curve is obtained, ठी किसमे arithmetic वाले में, यह arithmetic की बात हो रही है अभी, ठीक है, इसमे linear आ रहा है, linear की equation हमने बताई है, आपको y is equal to mx plus c होती है, अब देखो, एक equation हम इस form में ले आ है, याने lt is equal to l0 plus rt, ठीक, क्या होगा, इसको compare करें, अगर y is equal to mx plus c से, ठीक, यहाँ पे देखो, उल्टे form में कर दिया, c plus mx, बात वही आ जाती है, तो y यहाँ पे क्या हुआ, lt हो गया, ठीक, c क्या हो गया, l0 हो गया, m, slope जो होगा, slope क्या आएगा यहाँ पे, अभी आपको बताता हूँ मैं, जो r है, ठीक है, r से compare करो, और x क्या हो गया, यहाँ, t हो गया, अब देखो, x axis पे t है आ आनी चाहिए, y axis पे length है, l0 क्या होती है, जब time 0 हो, जब x 0 हो, ठीक, तब y की जो value होती है, that is c, ठीक है, याने की initial, जब time 0 है, तो initial plant की कितनी length होगी, that is l0, जो की इस equation में आप देखोगे, तो c आ रहा है, which is y intercept, तो क्या होगा, अब यह linearly grow कर रहा है, तो lt, अब आपने देखा, lt क्या है यहाँ, length after time t, ठीक है, l0, length at time 0, और r क्या है, growth rate, जो की इसका slope है, तो क्या होगा अब आप इसमें करके देखो, slope क्या होता है, slope is equal to, अगर आप slope को calculate करो, तो यह आता है, y2 minus y1 by x2 minus x1, ठीक, यह slope का formula है, इसमें देखोगे, y2 minus y1, यान डेल्टा l, plant की height में जो भी change आ रहा है, upon x2 minus x1, याने डेल्टा t, बस यही तो आपको बताए था, कि change in growth parameter, चाहे length हो, चाहे number हो, divided by change in time, this is growth rate, देखो, इसी लिए r को growth rate लिखा हुआ है, ठीक है, तो I hope कि एक arithmetic progression कैसे चलदा है, arithmetic में एक चीज़ याद रखनी है, कि linear है growth, linear, अब ही आप मैं geometric बताऊंगो, तो वहाँ पे तुम देखोगे, exponential आ जा रहा है, वहाँ पे दूसरी कहानी आएगी, वो क्या होता है, हम वो discuss करेंगे अगले lecture में, इस lecture में आपने यह देख लिया, कि linear growth अगरा रहा है, तो बस दिमाग में डाल लो arithmetic, और यह equation याद कर लिना, कुछ नहीं, straight line की equation याद होनी चाहिए, y is equal to mx plus c, पूरी की पूरी कहानी खतम, यह slope को खुद compare करके देखोगे, अपने आप equation बना लोगे, और growth rate बना लोगे, तो I hope की arithmetic growth क्या है, अब दिमाग में घुज गया होगा, वीडियो पसंदा है, तो like करो, comment करो, subscribe करो, and love 10, यह जो मेरा code है, इसको use करके, unacademy से आप जोड़ सकते है, and, मेरी classes का regular update पाना है, तो उसके लिए मैंने अपना telegram link नीचे add कर दिया है, मिलते हैं, अगली class में, तब तक के लिए, thank you and bye.